दोस्तों ये देखिए कोकम का पेड़। Maharashtra के लोग कोकम को बड़े अच्छे से पहचानते हैं। ये रसोई में बहुत काम में आता है खटाई के रूप में। ये लाल वाला जो है ये पका हुआ है।
और इसका बहुत ही टेस्टी शरबत भी बनता है।
ये हमने पका हुआ कोकम तोड़ लिया है। चलिए अब इसे खाकर देखते हैं। इसे छील रहे हैं हम। छीलने के बाद इसके अंदर सफ़ेद रंग का पल्प है, जो खाने में खट्टा मीठा है और बीज है जिसे हमें थूक देना है। इसके अंदर लाल रंग का रस है और छिलका जो इसका है बहुत ही खट्टा है, जिसे सुखाकर रसोई में काम में लिया जाता है। इसका जो लाल रंग का रस है एकदम लिपस्टिक का काम करेगा। तो दोस्तों ये है कोकम, एंजॉय।